दोस्तों, मैं अभिनव नेगी आप सबका स्वागत करता हूं BYJU'S Exam Prep GATE and ESE Hindi YouTube channel पर। दोस्तों, लेवल अप सीरीज का आगाज हो चुका है और ये सेशन ये सिविल और मैकेनिकल दोनों ही बच्चों के लिए है। और पहला सब्जेक्ट मैं और सोनू सर आपको पढ़ाएंगे सोम, उसके बाद सिविल में आ जाएंगे ऋचा गुप्ता मैम और मैकेनिकल में आ जाएंगे हरिवीर सर टोम को लेकर। उम्मीद करता हूं आपको लेवल अप सीरीज में अभी तक मजा आ रहा होगा, आप इसका बेनिफिट भी उठा रहे होंगे और मैं आपको भरपूर विश्वास दिलाता हूं कि आने वाले सेशंस में हम इसको और अच्छा आपके लिए बना सकें और बेनिफिशियल बना सकें, ताकि आप अपने कॉन्सेप्ट्स को मजबूत और क्वेश्चन प्रैक्टिस को शार्प कर सकें। दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे कि हमने जब भी slope and deflection पढ़ते हैं तो बहुत सारी चीजें होती हैं। एरिया मोमेंट थ्योरम एक मेथड होता है, एक डबल इंटीग्रेशन मेथड होता है, एक मैकलॉस और कॉन्जुगेट बीम मेथड होता है जो मैं पढ़ाता भी हूं। और मैं आमतौर पर बच्चों को कहता हूं कि मैकलॉस और कॉन्जुगेट बीम मेथड यदि सारे चीजों से आप हार जाओ अंत में ही उन दोनों को लगाना, क्योंकि वहां पर थोड़ा कैलकुलेशन प्रोसेस लेंदी हो जाता है। लेकिन हाँ, कुछ क्वेश्चंस इंटरनल हिंज या इंटरनल रोलर के ऐसे भी होते हैं जो कॉन्जुगेट बीम से बहुत जल्दी बन जाते हैं। अलग-अलग मेथड्स के अलग-अलग लिमिटेशंस और अलग-अलग क्वेश्चंस में उनको सॉल्व करने से क्वेश्चंस बहुत जल्दी हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों, इन सब से हटकर एक मेथड ऐसा भी है, स्ट्रेन एनर्जी मेथड, जो आपको क्वेश्चंस बहुत जल्दी करने में मदद कर सकता है, और that is strain energy method. तो मैं आपको इस सेशन में स्ट्रेन एनर्जी मेथड बताऊंगा और स्ट्रेन एनर्जी मेथड में भी अभिनव नेगी मेथड पढ़ाऊंगा, क्योंकि स्ट्रेन एनर्जी आप जनरली क्या करते हो, यू निकाल, पहले तो स्ट्रेन एनर्जी होता क्या है, उसमें आप यू निकालते हो और फिर डेल्टा के लिए del U by del P करते हो या थीटा के लिए del U by del M करते हो। दोस्तों, मैं उससे एक लेवल परे निकल ले जाऊंगा आपको और ऊपर ले जाऊंगा ताकि आप एक शॉर्टकट ट्रिक से क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकें। बिल्कुल सक्षम, स्वागत है आपका। विशाल दत्ता स्वागत है। एक बार सेशन को फटाफट से शेयर कर देना मैक्सिमम स्टूडेंट्स में, ताकि मैक्सिमम लोग इस सेशन का फायदा उठा सकें। ओके, जल्दी से जल्दी से सब लोग बता दो भाई, डिनर विनर हो गया कि सेशन के बाद डिनर करोगे? डिनर विनर हो गया है कि सेशन के बाद डिनर करोगे? जल्दी से बता दो भाई लोग फटाफट से। ओके दोस्तों, यदि इस चैनल पर कोई नया है और मेरे को नहीं जानता है तो मैं बारे में बता दूं, मैं अभिनव नेगी हूं। आईआईटी दिल्ली से एमटेक किया है, got all India rank 164 in 2012। पर इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, जो मैं पढ़ा रहा हूं वो समझ आ रहा है कि नहीं, that is much more important. आप टेलीग्राम में मेरे को ज्वाइन कर सकते हैं सिविल बाय अभिनव सर पे। ओके, लेवल अप सीरीज आ चुकी है दोस्तों आपके लिए। लेवल अप सीरीज का ही एपिसोड चल रहा है सोम का, और लेवल अप सीरीज में आपको मैं बता दूं क्या क्या नया होने वाला है दोस्तों। उससे पहले एक बार टाइम टेबल बता दूं।
दोस्तों बेहतरीन थर्मल स्ट्रेस पॉइजन रेशियो किया कल, फिर फास्टेस्ट मेथड एसएफडीबीएमडी किया। अगर ये दोनों नहीं किए हैं तो लगा लेना दोस्तों। अब से इसके बाद single solution for all slope and deflection problem ये आज करने वाले हैं, कल करेंगे स्ट्रेन रोजेट, फिर आ जाएंगे सोनू सर टॉर्शन और टॉप टेन क्वेश्चन लेके, उसके बाद फिर ऋचा मैम आएंगी इरिगेशन लेकर। इस तरीके से मैकेनिकल में फिर से मैं और सोनू सर सोम पढ़ाएंगे, फिर से मतलब पैरेलली चल ही रहा है ये सिविल और मैकेनिकल दोनों ही स्टूडेंट्स के लिए। उसके बाद चलेगा टोम आपका जो हरिवीर सर आपको पढ़ाएंगे। दोस्तों ये कल होने वाला है सेशन, कितने बजे पर? ये होने वाला है 10:45 पीएम पर। कल सिविल मैकेनिकल के सारे सब्जेक्ट्स लेवल अप के 10:45 पीएम पर ही चलेंगे। दोस्तों लेवल अप सीरीज पर नया क्या है? नया मैं आपको बता देता हूं। एक चीज आपके पास है कि क्वेश्चन और कॉन्सेप्ट तो होते ही रहेंगे। लास्ट दिन 10 क्वेश्चंस होंगे, टॉप 10, जहां पर आपको रिपोर्ट कार्ड मिलेगा कि दो सही है तो इस लेवल पर हैं आप, चार सही हैं तो इस लेवल पर आप हैं। <coughs> और ये तो लास्ट दिन होगा टॉप 10 क्वेश्चंस। आपको हर क्वेश्चन की, हर सेशन की पीडीएफ आपको नीचे ही मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर। मेरे जितने भी सोशल सेशन अभी सोम के हुए हैं सबका पीडीएफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। प्लस आप Telegram civil by Abhinav sir पर मेरे पर टेलीग्राम पे भी ले सकते हैं। प्लस लास्ट दिन जब सेशन खत्म हो जाएगा टॉप टेन क्वेश्चन वाला, तो एक क्विज होगा टेलीग्राम पर, जहां पे जो टॉप फाइव स्टूडेंट्स आएंगे वो गूगल मीट कर सकते हैं फैकल्टी के द्वारा। <coughs> दोस्तों सेशन करते हैं स्टार्ट, लेकिन उससे पहले भी एक चीज समझते हैं कि क्या होने वाला है आपके पास, क्या होता है डिफ्लेक्शन और क्या होता है Slope. दोस्तों सपोज मेरे पास ये ऐसा एक बीम है और यहां पर मेरे पास ये ऐसा एक लोड आया, ठीक है, ये बीम है और यहां पर एक ये पी लोड आया। अब ये लोड लगने के कारण ये बीम मेरे पास चला गया ऐसा, ये लोड लगने के बाद मेरे पास ये बीम चला गया ऐसा, क्योंकि मैं रिजिड बॉडी फिजिक्स नहीं, मैं डिफॉर्मेबल फिजिक्स पढ़ रहा हूं। यहां पे लोड पड़ने से भाई डिफॉर्मेशन होता है, रिजिड बॉडी होती तो भाई वो टस का मस नहीं होता। तो जितना वो नीचे गया, फ्री एंड पे डिफ्लेक्शन पूछा तो जितना वो नीचे गया दैट इज डेल्टा, या इसको ऐसे भी रिप्रेजेंट करते हैं। यहां इस पॉइंट पर कोई डिफ्लेक्शन पूछे तो कितना नीचे गया दैट इज डेल्टा, या इसको ऐसे भी रिप्रेजेंट करते हैं। कोई फिक्स सपोर्ट पर पूछे कि सर फिक्स सपोर्ट यहां पर कितना नीचे गया है, यहां पर कितना नीचे तो गया, तो वहां पे तो गया ही नहीं, तो वहां पे डिफ्लेक्शन जीरो, भाई सपोर्ट है ना, वहां कैसे नीचे जाएगा, यहां तो चलो फ्री था तो नीचे चला गया। तो ये होता है आपके पास डिफ्लेक्शन। इसी तरीके से अगर मैं सिंपली सपोर्ट बीम की बात करूं और मैंने यहां पे ये पी लोड लगाया, सपोज बीचों बीच लगा दिया एकदम L by two L by two पर एकदम बीचों बीच लगा दिया, तो ये कितना नीचे गया दैट इज कॉल्ड डिफ्लेक्शन। ये डिफ्लेक्शन है, यहां पर ये डिफ्लेक्शन है, यहां पर ये डिफ्लेक्शन। तो डिफ्लेक्शन का मतलब समझ रहे हैं भाई, यहां पे कोई डिफ्लेक्शन नहीं है, सपोर्ट है ना, तो कैसे नीचे जाएगा भाई, यहां पे कोई डिफ्लेक्शन नहीं है, सपोर्ट है ना भाई, कैसे नीचे जाएगा।
ठीक है, डिफ्लेक्शन मतलब समझ गए सर। सर Slope मतलब भी समझा दीजिए। दोस्तों अगर मेरे पास ये ऐसा है और ये ऐसा लोड आया और ऐसे लोड लगने के कारण मेरे पास इसका डिफॉर्मेशन कुछ ऐसा हो गया, तो दोस्तों अब Slope क्या है, डिफ्लेक्शन समझ गए कि कितना नीचे गया, Slope क्या है <coughs> दोस्तों यहां पे मैंने टेंजेंट खींचा ऐसा, किसी भी Slope पे निकाल, किसी भी जगह पर Slope निकालना है वहां पे टेंजेंट खींच दो, और ओरिजिनल पोजीशन ऑफ बीम ऐसा है तो कितना एंगल चेंज कर गया, that is slope at that point. इस तरीके से अगर मेरे को कहीं किसी और पॉइंट पे यहां पे Slope निकालना है तो यहां पे टेंजेंट खींचो और यहां पे ओरिजिनल पोजीशन ऑफ बीम क्या है वो करो, दैट एंगल इज Slope. ठीक है, तो Slope मतलब भी समझ गए, डिफ्लेक्शन मतलब भी समझ गए, सारी चीजें समझ गए हैं। एक और चीज मैं आपको बता दूं दोस्तों, जब भी सिमेट्रिकल बीम होती है, सिमेट्रिकल सपोर्ट्स, सिमेट्रिकल लोडिंग, जब भी सिमेट्रिकल बीम होती है, सिमेट्रिकल सपोर्ट्स, सिमेट्रिकल लोडिंग, तो वहां पर आपके पास एसएफडी एंटी सिमेट्रिकल, बीएमडी सिमेट्रिकल होता है। मैंने जो फास्टेस्ट मेथड कल आपको बताया था एसएफडी को, बीएमडी का, वहां पे जिक्र भी किया था इस चीज का। तो सिमेट्रिकल बीम के लिए बीएमडी सिमेट्रिकल होता है और बी डिफ्लेक्टेड शेप जो होती है वो आपके पास बीएमडी पर ही डिपेंड करती है। तो सिमेट्रिकल बीम्स का अगर मेरे पास सिमेट्रिकल सपोर्ट्स है एंड सिमेट्रिकल लोडिंग है, सिमेट्रिकल सपोर्ट्स है और सिमेट्रिकल लोडिंग है, तो मेरे पास इसका एसएफडी तो एंटी सिमेट्रिकल होता है, एक तरफ प्लस और दूसरी तरफ माइनस, लेकिन इसका बीएमडी सिमेट्रिकल होता है, इसका बीएमडी सिमेट्रिकल होता है, कल मैंने जिक्र भी किया था। और मेरे पास बी जो डिफ्लेक्टेड शेप डिपेंड करती है वो बीएमडी पे ही करती है, तो जो मेरा डिफ्लेक्टेड कर्व होगा वो भी सिमेट्रिकल होगा, वो भी सिमेट्रिकल होगा। देखो देखो समझो दोस्तों, एक बात गहराई वाली बता रहा हूं। मेरे पास जो deflection due to bending moment होता है और deflection due to shear force होता है is proportional to L by D का स्क्वायर। और अपनी मुंडी उठाओ, अपनी मुंडी उठाओ, किसी भी बीम का देखो लेंथ बहुत बड़ा होता है और डेप्थ बहुत छोटा होता है। मुंडी उठाओ, घर में देखो, ऐसे मेरे को भी दिख रहा है, कैमरा मोड़ के दिखा नहीं पाऊंगा मैं, लेंथ बहुत ज्यादा है, डेप्थ उसकी छोटी है। ओके, तो length is very very greater than D, तो डिफ्लेक्शन ऑफ बेंडिंग मोमेंट को ही जनरली डिफ्लेक्शन बोल देते हैं। शियर फोर्स वाला इतनी छोटी होती है उसको नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो डिफ्लेक्शन जो डिपेंड करता है बीएमडी पर ही डिपेंड करता है, और बीएमडी सिमेट्रिकल है तो डिफ्लेक्टेड कर्व भी सिमेट्रिकल होगी। इसका एक एग्जांपल आपको बताऊं, ये सिमेट्रिकल बीम थी, इसका बीएमडी सिमेट्रिकल होगा, डिफ्लेक्टेड कर्व भी सिमेट्रिकल होगा। डिफ्लेक्टेड कर्व सिमेट्रिकल का होने का मतलब जो यहां पे Slope होगा थीटा, Slope कैसे निकालते थे, टेंजेंट हॉरिजॉन्टल से कितना एंगल बना रहा है, मैग्नीट्यूड वाइज वही Slope यहां पर भी होगा। क्यों मैग्नीट्यूड वाइज सेम होगा? क्योंकि इसका बीएमडी सिमेट्रिकल है, सपोर्ट सिमेट्रिकल है, तो डिफ्लेक्टेड कर्व सिमेट्रिकल होगी, तो ये थीटा और वो भी थीटा।
<coughs> और क्योंकि सिमेट्रिकल होगा तो एकदम नीचे यहां पर थीटा इसका जीरो होगा, क्योंकि यहां पर Slope होंगे आपके सारे के सारे क्लॉकवाइज, वहां पे एंटी क्लॉकवाइज, और सिमेट्रिकल होना है तो बीच में जीरो को पास होते हुए बनेंगे। सबको समझ आए तो कमेंट बॉक्स में यस नो लिखना भाई, समझ आए तो यस, अदरवाइज नो। अच्छा, डिफ्लेक्टेड शेप क्या होती है, डिफ्लेक्शन क्या होता है, Slope क्या होता है, ये समझ गए। अब इनको निकालने के लिए आपने किताबों में देखा होगा कि बहुत सारे मेथड होते हैं, double integration method, McClure's method, area moment method, conjugate beam method, strain energy method, superposition method, Maxwell reciprocal theorem, unit load method, तरह तरह के मेथड होते हैं। और हर मेथड किसी पर्टिकुलर टाइप में बहुत इजीली हम सॉल्यूशन वहां से ले लेते हैं, रिजल्ट ले पाते हैं, और कोई मेथड के कुछ लिमिटेशंस भी होते हैं। मैं आपको बता भी देता हूं, हम ये वाले कुछ नहीं पढ़ने वाले, मैं एक तरीका बता रहा हूं जो हमेशा आपके पास रहता है, हमेशा एलिजिबल होगा। मैं एक तरीका आपको बताऊंगा, ये सब कुछ नहीं, मैं एक तरीका बताऊंगा इन सब का बाप जो हर हर मेथड पे आपके पास जल्दी भी आंसर देगा और सही भी आंसर देगा, जिसकी लिमिटेशंस भी कम है। ये लिमिटेशन ऑलमोस्ट नहीं है, एक आध लिमिटेशन है उससे सवाल आता नहीं है कभी। जैसे फिर भी आपको इसके बारे में बता दूं, कोई लोग जानना चाहोगे सर यही बता दो। अक्षय सुपर इम्पोजिशन सिंपलेस्ट है, लेकिन सुपर इम्पोजिशन की लिमिटेशन यह है कि भाई हर क्वेश्चन में सुपर पोजिशन नहीं ला पाओगे ना। ए जमा बी हमेशा सी होता है, लेकिन सी ही क्वेश्चन आए ये नहीं हो सकता ना, हो सकता है ए या बी क्वेश्चन आ जाए, या हो सकता है डी क्वेश्चन आ जाए जो दो का समेशन नहीं हो पा रहा है। समझ गए भाई? सुपरपोजिशन कोई तरीका थोड़ी नहीं है, वो तो टेक्निक है भाई। फिर भी मैं आपको बता देता हूं कि डबल इंटीग्रेशन हम तहां वहां यूज करना चाहिए जहां पे बीम प्रिज्मेटिक हो, मतलब कहीं पे मोटी कहीं पे पतली नहीं हो, ई आई कांस्टेंट हो, और डबल इंटीग्रेशन में एक ही बेंडिंग मोमेंट की equation throughout the beam लगा सकें तब लगाएंगे। मैकलॉस अगर अलग अलग जगह पर बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन अलग अलग है, लेकिन प्रिज्मेटिक है तो मैकलॉस लगा लेते हैं, लेकिन बहुत लंबा होगा। एरिया मोमेंट थ्योरम मेरे को तब लगाना चाहिए क्योंकि थ्योरम जब तुम पढ़ोगे तो समझ आएगा कि एक जगह पे Slope जीरो हो तब मैं इसको लगा सकता हूं। कैंटिलीवर्स के केस में एक जहां पे Slope जीरो होगा, या सिंपली सपोर्टेड के केस में बीच में सपोर्ट Slope जीरो होगा तब मैं लगा सकता हूं। जब उन मेथड की थ्योरम पढ़ोगे तो अपना आप समझ आ जाएगा उसके लिमिटेशंस क्या है। ठीक है, <clears throat> आपके पास कॉन्जुगेट बीम मेथड लगा तो सकते हो लेकिन कैलकुलेशन लंबी हो जाएगी। स्ट्रेन एनर्जी मेथड आज हम पढ़ेंगे भाई, ये हर जगह लगा सकते हैं और इसका शॉर्टकट टेक्निक बताऊंगा मैं आपको। सुपरपोजिशन मेथड में जब दो का सम, दो स्टैंडर्ड रिजल्ट्स आपको पता है और क्वेश्चन उनका समेशन या उनका डिफरेंस है, तब आप कर सकते हैं। ठीक है, मैक्सवेल रेसिप्रोकल थ्योरम भी बताऊंगा दोस्तों। अब इनमें से जो मेथड हम आपको पढ़ाने वाले हैं आज वो स्ट्रेन एनर्जी मेथड है, और स्ट्रेन एनर्जी मेथड का भी इजी वाला तरीका बताऊंगा मैं आपको, जिससे दो चार मिनटों में सवाल आएगा, Slope का भी डिफ्लेक्शन का भी। नॉर्मल तरीका भी पहले समझा दूंगा। किसी बच्चे को तो स्ट्रेन एनर्जी ही नहीं पता होगा भी क्या है sir strain energy. Sir strain energy क्या कहाँ है, रबड़ बैंड में लाया था समझाने के लिए। <coughs> सबसे पहले तो हो सकता है किसी किसी बच्चे को स्ट्रेन एनर्जी नहीं पता है, भैया रबर बैंड कहाँ है, मैं लाया तो था। ओके, रबर बैंड नहीं दिख रहा, लेकिन चलो ये गुब्बारे का पीस दिख रहा है, इससे भी समझा दूंगा। अच्छा, अब मेरे पास आगे चलते हैं, कोई बात नहीं, गुब्बारे का पीस है उससे दिखा दूंगा। रबर बैंड भी वैसे मैं लाया था, मेरी साढ़े आठ से क्लास चल रही है, मैंने पहले ही रबर बैंड ला के रख दिया था, पर कोई बात नहीं, दूसरा रबड़ है उससे काम हो जाएगा। कल जो गुब्बारा फाड़ा था ना पॉइजन रेशियो समझाते हुए, अच्छा ये रबर बैंड भी दिख गया। पॉइजन रेशियो समझाते हुए जो रबर बैंड फाड़ा था, वो गुब्बारा फाड़ा था, वही वाला गुब्बारा देखो ऐसे होता है, कमरा लड़कों का साफ ही नहीं हो रहा है। ओके, तो मैं सबसे पहले आपको बताता हूं स्ट्रेन एनर्जी होता क्या है। भाई देखो, अगर कोई इलास्टिक है और मैं उस पर लोड लगाऊंगा और मैं डिफॉर्मेबल फिजिक्स पढ़ रहा हूं, भाई यहाँ पे डिफ्लेक्शन होता है, रिजिड बॉडी नहीं मानता हूं सोम में, मैं मैं रिजिड बॉडी नहीं मानता हूं सोम में, मैं सोम में मानता हूं कि लोड लगेगा तो डिफ्लेक्शन होगा, छोटा होगा, बहुत छोटा होगा, नेकेड आई से विजिबल नहीं होगा, लेकिन होगा। तो अगर वो लीनियर इलास्टिक है तो लीनियर रहेगा ऐसा। अब मेरे पास यहां का जो एरिया होगा वो स्ट्रेन एनर्जी होगा। पहली बात तो यहां का एरिया स्ट्रेन एनर्जी क्यों होगा, दूसरी बात स्ट्रेन एनर्जी होता क्या है सब समझाऊंगा। और यहां का जो एरिया होता है वो होता है यहां का area strain energy per unit volume. पहली बात तो भैया स्ट्रेन एनर्जी क्या है, दूसरी बात यहां का स्ट्रेन एनर्जी वहां का strain energy per volume per unit volume क्या है, सब समझाऊंगा, समझो। भाई मैंने ये रबर बैंड है, आपको दिख रहा होगा, इसको खींचा, अभी माथे के बैकग्राउंड रखूंगा तो दिखेगा। ये रबर बैंड है, मैंने इसको खींचा तो strain energy I, strain energy released, strain energy I, strain energy released, है ना, इस पे strain energy I, strain energy released, back background में भी दिखेगा, strain energy I, strain energy released. क्या है स्ट्रेन एनर्जी समझाऊंगा। इस पे लोड लगाया गुब्बारे के जिस वही वाला जो पॉइजन रेशियो समझाते हुए तोड़ा था, strain energy I, strain energy released, load लगाया, strain energy I, strain energy released. कैसे स्ट्रेन एनर्जी आई भाई, ये कैसे आई स्ट्रेन एनर्जी बताता हूं भाई। जब तुमने सपोज कोई ऐसा मेंबर था और तुमने उस पे लोड लगाया P, तो उसका डिफॉर्मेशन हुआ कुछ डेल्टा, उसका डिफॉर्मेशन डेल्टा हुआ, तो तुमने कुछ वर्क डन किया ना भाई। मैंने इस गुब्बारे को खींचने के लिए कुछ वर्क डन किया ना, force into distance F dot D, कुछ वर्क डन किया ना भाई। मैंने इस पर वो लोड लगा के कुछ वर्क डन किया ना, मैंने इस पर लोड लगा के कुछ वर्क डन किया ना, फोर्स इंटू डिस्टेंस, तो वो उसमें स्ट्रेन एनर्जी में स्टोर हो गया। अभी भी नहीं समझ आया सर, तो दूसरा तरीका समझाने का। भाई तुमने मेरे गाल को खींचा, तुमने मेरे गाल को खींचा, और लोड छोड़ दिया तो अपनी जगह पर आ गया ना। और दुनिया की कोई भी वस्तु, दुनिया की कोई भी वस्तु ज्यादा एनर्जी से कम एनर्जी में आना चाहती है, दुनिया की कोई भी वस्तु ज्यादा एनर्जी से कम एनर्जी में आती है। तो अगर मेरे पास ये वस्तु, ये गाल, गाल वस्तु है यहाँ पर, तो अगर मेरे गाल ये यहाँ से यहाँ पे आए, अगर मेरे गाल ये यहाँ से यहाँ पे आए, तो ये मतलब यहाँ पे कम एनर्जी है, मतलब यहाँ पे ज्यादा एनर्जी रही होगी, क्योंकि चीज ज्यादा एनर्जी से कम एनर्जी की तरफ जाती है, तो यहाँ पे ज्यादा एनर्जी रही होगी, वो ज्यादा एनर्जी को स्ट्रेन एनर्जी कहते हैं। ऐसा चीज समझ लो। या जो मैंने वर्क डन किया वो स्ट्रेन एनर्जी में आया था, वो स्ट्रेन एनर्जी में था इस रबर में, स्ट्रेन एनर्जी रिलीज्ड, ये स्ट्रेन एनर्जी में था, स्ट्रेन एनर्जी रिलीज्ड। अच्छा, वर्क डन स्ट्रेन एनर्जी है, तो सर वर्क डन तो पी डेल्टा होना चाहिए था सर, और ये तो एरिया इसका हाफ बेस इनटू हाइट, तो ये तो हाफ पी डेल्टा है सर, ये तो हाफ पी डेल्टा है सर, तो वर्क डन तो four F dot D P delta, P delta होना चाहिए था। भाई सोम में हम स्टैटिक लोडिंग पढ़ते हैं, तो इस डेल्टा के लिए जो लोड लगाया गया है वो धीरे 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 लगाया है, यहाँ पे थप्पड़ ऐसा नहीं मारा है, ऐसा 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 स्टैटिक लोड होता है सोम में। तो इस डेल्टा डिफ्लेक्शन के लिए लोड जीरो था, धीरे धीरे बढ़ाया, धीरे धीरे बढ़ाया, धीरे धीरे बढ़ाया, तो पी पहुंचा, तो एवरेज हो गया zero plus P by two. तो एवरेज लोड इस डेल्टा डिफ्लेक्शन के लिए आपके पास zero plus P by two था इंटू डेल्टा, तो half P delta work done हुआ, दैट इज स्ट्रेन एनर्जी। अच्छा सर, सिग्मा क्या होता है सर? सिग्मा होता है पी बाय ए या डेल्टा बाय एल। तो यहां से मेरे पास जो पी डेल्टा था वो स्ट्रेन एनर्जी बना रहा था, यहां डिनोमिनेटर में देखो एरिया आया और यहां डिनोमिनेटर में देखो लेंथ आया, यहां डिनोमिनेटर में area length, area into length क्या बना, वॉल्यूम बना। तो पी डेल्टा का कर्व स्ट्रेन एनर्जी होता है, स्ट्रेस स्ट्रेन का स्ट्रेन एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम होता है। स्ट्रेन एनर्जी हो क्या हम समझ गए। इस तरीके से भाई डिफ्लेक्शन के केस में भी मैंने लोड लगाया, ये बीम यहां चली गई, तो अब इस एनर्जी एनर्जी में है, लोड लगाया वापस अपनी जगह पे चली गई। ठीक है, जो भी मेरा स्ट्रेन एनर्जी के चीज की स्ट्रेन एनर्जी का लिमिटेशन क्या है, बात थोड़ी थी ना अभी थोड़ी देर पहले, कुछ लिमिटेशन नहीं है भाई। टेम्परेचर जब कांस्टेंट होगा, सपोर्ट्स यील्डिंग नहीं करेगी तो वैलिड है, और वो हमेशा अगर टेम्परेचर कांस्टेंट भी नहीं है तो जो भी आंसर आएगा उसमें एल अल्फा डेल्टा टी और जोड़ लेना भाई, या घटा लेना अगर टेम्परेचर कम हो रहा है। तो स्ट्रेन एनर्जी हमेशा हर जगह पर, चाहे इंटरनल हिंज है, चाहे प्रिज्मेटिक है, चाहे नॉन प्रिज्मेटिक है, चाहे कर्व्ड है, चाहे फ्रेम है, चाहे आर्क है, हर जगह स्ट्रेन एनर्जी वैलिड रहेगा। आपके पास टेम्परेचर कांस्टेंट होनी चाहिए, सपोर्ट्स कच्ची नहीं होनी चाहिए। ओके, तो अब strain energy due to bending कितना होता है? अब पी डेल्टा तो भाई फोर्स के कारण था ना, अब मूवमेंट के कारण स्ट्रेन एनर्जी कितना होता है? किसी भी सेक्शन पर बेंडिंग मोमेंट लिखो स्क्वायर, किसी भी सेक्शन पर बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन लिखो square dx upon two E I. E I को फ्लेक्सुरल रिजिडिटी भी बोलते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि जितना ई आई ज्यादा होगा उतना ही वो बेंडिंग में मजबूत होगा और डिफ्लेक्शन कम होगी। भाई डिफ्लेक्शन के सारे फॉर्मूले याद करना, P L cube by three I, P L square by two I, W L four by eight I, E I हमेशा नीचे आता था, तो ई आई जितना ज्यादा होगा उतना ही मजबूत होगा, डिफ्लेक्शन Slope कम होंगे। अच्छा, deflection due to axial force क्या है? किसी भी सेक्शन पर एफ एक्स लिखो, Axial force square d x upon two A कर दो। अच्छा, टॉर्शन का किसी टॉर्शन के कारण स्ट्रेन एनर्जी कितनी होगी? किसी भी जगह पर टॉर्शन लिखो, स्क्वायर करो, d x upon two G I P, G I P को टॉर्शनल रिजिडिटी कहते हैं, ए ई को एक्सियल रिजिडिटी कहते हैं। डेल्टा क्या होता है? P L by A E, A E denominator में आया तो ए ई जितना ज्यादा होगा डिफ्लेक्शन उतनी कम होगी, तो ये रिजिडिटी प्रोवाइड कर रहा है। इस तरीके से फाई क्या होता है? T L by G I P, G I P जितना होगा उतना फाई कम होगा, तो जी I P rigidity torsional में रिजिडिटी मजबूत दे रहा है। Torsional, torsional, total strain energy due to shear force, किसी भी जंक्शन पे shear force square d x two A R, A R होता है रिड्यूस्ड एरिया, हमको इसका मतलब नहीं है, इनटू शेयर मॉडुलस। काम पे आ रहा हूं भाई, काम पर आ रहा हूं, सब कुछ अभी ध्यान से देखो। अब मेरे पास कहता है स्ट्रेन एनर्जी अकॉर्डिंग टू, मैं लंबा वाला मेथड बता रहा हूं बस दो मिनट, फिर अपने ए एन मेथड पे आ जाऊंगा। ये कहता है according to Castigliano second theorem the displacement in the direction of force is equal to first partial derivative of total strain energy. मतलब अगर डेल्टा निकालना चाहते हो तो del U by del P कर दो, ये डेल्टा पी के डायरेक्शन में आएगा। और थीटा निकालना चाहते हो तो del U by del M कर दो in the direction of force. अच्छा, अब जैसे कि भाई यहां सब पे निकाल के बताता हूं, पहले एक थोड़ा सा इनको तो पूरा अभी ऐसी तैसी करनी है, इन दोनों की तो अभी ऐसी तैसी करनी है, इनको तो एक्सरे कर करके देखेंगे, पहले यहां समझ लेते हैं। भाई यहां पे तो बेंडिंग नहीं हो रही है, भाई यहां पे तो टॉर्शन नहीं आ रहा है, भाई यहां तो शियर फोर्स नहीं आ रहा है, यहां पे कौन सा वाला स्ट्रेन एनर्जी आ रहा है, यहां पे कौन सा वाला स्ट्रेन एनर्जी आ रहा है, यहां पे ये वाला स्ट्रेन एनर्जी आ रहा है एक्सियल फोर्स के कारण, ठीक है। तो यहां पे जो स्ट्रेन एनर्जी होता है एक्सियल फोर्स के कारण, किसी भी जगह पर एफ एक्स एक्सियल फोर्स लिखो, square d x upon two A था कि ए था, upon two A, upon two A, suppose की लेंथ एल है तो जीरो टू एल तक इंटीग्रेट कर दो। किसी भी सेक्शन पर एक्सियल फोर्स कितना है, किसी भी सेक्शन पर एक्सियल फोर्स कितना है, राइट से देख लो, W square d x upon two A E integration zero to L, तो ये हो जाएगा W square L two A, ये हो गया स्ट्रेन एनर्जी। और कास्टिग्लियानो ने क्या कहा था कि जो इसका डेल्टा होगा, कि इसका जो डेल्टा होगा वो होगा del U by del W, वो होगा del U by del W. तो इसका डिफ्लेक्शन करोगे तो कितना आएगा, del U by del W two आएगा, टू से टू कटेगा, डब्ल्यू एल बाई ए, और ये in the direction of W होगा। कहां पर होगा, जहां पर डब्ल्यू लोड लग रहा है, यहां का डिफ्लेक्शन, भाई यहां का डिफ्लेक्शन जीरो है, ठीक है। ऐसे यहां पे क्या आ रहा है, बेंडिंग तो नहीं आ रहा, शियर फोर्स तो नहीं आ रहा, एक्सियल फोर्स तो नहीं आ रहा, टॉर्शन आ रहा है। और टॉर्शन के कारण स्ट्रेन एनर्जी कितनी होती थी, T x square d x upon two G I P.
टॉर्शन कितना है इस पे, टी है, square D X upon two G I P, zero to L करो तो ये T square L by two G I P आ जाएगा। कास्टिग्लियानो ने क्या कहा था, फाई कितना होगा, del U by del P. उस डायरेक्शन में क्या होता है भाई, ट्विस्ट होता है ना, उस डायरेक्शन में डिफ्लेक्शन तो नहीं होता। टॉर्क के डायरेक्शन में क्या होता है, ट्विस्ट, इस डायरेक्शन में क्या होगा, डिफ्लेक्शन। तो कास्टिग्लियानो ने क्या था कि फोर्स की डायरेक्शन में जो डिस्प्लेसमेंट होगा, यहां पे फोर्स की डायरेक्शन में क्या है, ट्विस्ट होगा, that will be del U by del T. इसको डिफरेंशिएट करोगे तो T L by G I P आ जाएगा, ट्विस्ट। अच्छा, अब वो कहता है कास्टिग्लियानो कि डिफ्लेक्शन होगा del U by del P, ठीक है भाई साहब होगा, थीटा होगा del U by del M होगा, ठीक है। और अगर कहीं पे यहां पे तुम, यार ये होगा कहां पर, जहां पर पी लग रहा है, डिफ्लेक्शन ये होगा कहां पर, यहां से जो आंसर आएगा कहां पर होगा, जहां पी लग रहा है। यहां पे थीटा कहां होगा, जहां एम लग रहा है। अब भाई तुमसे डिफ्लेक्शन सी पे पूछ लिया, सी पे तो पी लग ही नहीं रहा, तो कास्टिग्लियानो कैसे लगाओगे भाई, ये नकली पी मानोगे, नकली पी मानोगे, और लास्ट में इसको क्या मान लोगे, जीरो। ये सारा ये काम करोगे, लास्ट में जीरो मान लोगे। और यदि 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 ऐसा क्वेश्चन है, Slope पूछ लिया बी पे, थीटा बी पूछ लिया, थीटा बी क्या होगा, del U by del M, M तो लग ही नहीं रहा, तो फिर क्या मानोगे, एक नकली मूवमेंट, और लास्ट में एम को क्या कर लोगे, जीरो मान लोगे। ये थी आम जिंदगी जो अभी तक बताई। अब आते हैं आज के सेशन में। सब रेडी है? ऑल रेडी? जल्दी बता दो, शेयर करते रहना वीडियो को। ये थी आम जिंदगी जो अभी तक बच्चे करते हैं। अब आ रहे हैं ए एन मेथड पर। नाउ सेशन स्टार्ट्स, अब सेशन स्टार्ट हो रहा है। Now with A N method, Abhinav Negi method, with trick, with trick, जहां से क्वेश्चन हो जाएंगे बहुत ही आसान। लगभग 60 टू 70% आपकी कैलकुलेशंस, आपके स्टेप्स कम हो जाएंगे और 60 टू 70% आपके टाइम्स कम हो जाएंगे जो बाकी क्वेश्चंस में आप कर सकते हो। रेडी हैं आप सेशन के लिए? सबके सब बता देना। अब कहां गया पानी? रेडी है सब? ओके डैड साहब अभी करते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लेना। गुड इवनिंग रंजन साहब। अब आते हैं, अब से सेशन स्टार्ट हो रहा है। ये थी आम जिंदगी। अब अभिनव नेगी मेथड कैसे लगाना है, ट्रिक कैसे लगाना है, वो अब बताऊंगा। समझो पहली बात भाई, तुम्हें इस चैप्टर में चाहिए क्या होता है, चाहिए क्या, Slope या Deflection चाहिए ना। तो एक सवाल पूछूं अपना शॉर्टकट तरीका बताने से पहले, स्ट्रेन एनर्जी मेथड हर जगह एप्लीकेबल है भाई। आर्क में लगाओ, प्रिज्मेटिक में लगाओ, नॉन प्रिज्मेटिक लगाओ, इंटरनल हिंज आ रहा है, डिसकंटिन्यूटी हो रही है कर्वेचर में, हर जगह एप्लीकेबल है। टेम्परेचर कांस्टेंट रहना चाहिए, सपोर्ट यील्ड नहीं करनी चाहिए। तुम मान के चल रहे हो फिक्स्ड बीम पर, वो फिक्स्ड थी नहीं, तब एलिजिबल नहीं है।
ठीक है, तो ये हर जगह एलिजिबल है। बेंडिंग मोमेंट की इक्वेशन चाहे चेंज हो रही है चाहे सेम है, हर जगह। भाई तुमको चाहिए था डेल्टा और थीटा, और तुम करोगे बताऊं अभी इस वाले मेथड में जो सारी बुक्स में लिखा रहता है, सारे नोट्स में लिखा रहता है, हर लोग इसको इसी तरीके से पढ़ाते रहते हैं। वो देखो वो रंजन का चल रहा है हाय आयुषी, <clears throat> शाबाश रंजन। अबे आयुषी लड़का है वो, तो कमेंट लिख रहा है आयुषी नाम से। ओके इधर देख लो, हाय अभिनव कर लो, इधर समझ लो कुछ। रात को पौने ग्यारह बजे पढ़ा रहे हैं यहाँ पर, उधर चल रहा है हाय आयुषी, वो आयुषी लड़का है उल्टा। अब वो खुद और लिखेगा हेलो रंजन कैसे हैं। ओके सुनो <clears throat> भाई, तुम्हें डेल्टा थीटा चाहिए। हर किताब में ये लंबा मेथड होता है कि यू पहले क्या करते हो तुम, यू निकालते हो, पहले क्या करते हो तुम, यू निकालते हो, यू निकाल दिया फिर ये डेल्टा निकालते हो। ओके पहले तुम यू निकालते हो फिर ये फाइव फाइव निकालते हो। तो मैं एक तरीका तुम्हें बता रहा हूं अभिनव नेगी मेथड, ये पीडीएफ में दे दूंगा तो ये इंग्लिश वहां समझ लेना यार, यहाँ इंग्लिश सीखने थोड़े नहीं आए हो ग्यारह बजे रात को, इंग्लिश वहां देख लेना। ये मैं तो सबने मुंह से सब ये इंग्लिश अच्छी हिंदी में बता ही दूंगा ना तुमको अभी, तो इंग्लिश वहां देख लेना। अभी काम की बात देखो भाई, मैं तुम्हें डायरेक्ट डेल्टा बता रहा हूं, यू निकालने की जरूरत ही नहीं है। ये रहा डायरेक्ट डेल्टा, मैं तुम्हें डायरेक्ट थीटा बता रहा हूं, ये रहा, स्क्रीनशॉट ले लो भाई, किसी बुक में नहीं लिखा गया, सब में लंबा मेथड, हर जगह एलिजिबल है भाई, ये नहीं कि फलाना फलाने में एलिजिबल है फलाने में गलत आ जाएगा आंसर, हर जगह है। मैं तुम्हें डायरेक्ट डेल्टा का फॉर्मूला दे दिया, यू निकालना ही नहीं है, डायरेक्ट यहां करो। ये क्या है बताऊंगा अभी यार, ये क्या है बताऊंगा। डायरेक्ट डेल्टा का फॉर्मूला दे दिया, ये निकालो यहां से डेल्टा। डायरेक्ट थीटा का फॉर्मूला दे दिया, डायरेक्ट यू फिर निकाल। पहले हम क्या कर रहे हो, यू निकाल रहे हो एक स्टेप में, फिर निकाल रहे हो del U by del P करके delta, del U by del M करके थीटा। मैं तुम्हें डायरेक्ट दे दिया कि यहां से डायरेक्ट काम करो भाई, यहां से डायरेक्ट काम करो। कैसे काम करेंगे बताऊंगा, यू फिर निकालने की जरूरत ही नहीं है। सुनो, सबसे ये सब इंग्लिश में जो इधर लिखा है ना सब समझा रहा हूं, ध्यान। अब मैं इसको हटा रहा हूं, बच्चे इधर मेरे को देखेंगे नहीं, मास्टर को देखेंगे नहीं, पीछे वो देखते रहेंगे क्या लिखा हुआ है, इसलिए मैं उसको हटा ही दिया। उसको जो पीडीएफ दूंगा ना सिविल बाय अभिनव सर टेलीग्राम में, सिविल बाय अभिनव सर टेलीग्राम में जो पीडीएफ दूंगा वहां देख लेना। समझो, सबसे पहले जहां पर तुम्हें डिफ्लेक्शन चाहिए वहां पे एक लोड लगा दो पी एन नाम का। भाई तुम जे F L Q R S T कुछ भी मान सकते थे, मैंने पी एन बोल दिया।
जहां पे Deflection चाहिए वहां पीएन लोड लगा दो, जहां पे Slope चाहिए वहां पे एमएन मूवमेंट लगा दो। अच्छा, वहां पे अगर पहले से ही कोई लोड लग रहा है पी, तो उसका नाम पीएन रख लो थोड़ी देर तक के लिए। मेरे घर का नाम अब्बू है, ऑफिस पहुंचता हूं अभिनव नाम हो जाता है, गांव पहुंचता हूं ए अब्बू आ कैसा है, ओके, तो उसका नाम अगर कोई लोड लग रहा है तो उसका नाम पीएन लिख लो, पर वो पीएन कहीं और नहीं आना चाहिए फिर। हाँ, रिएक्शन के टर्म्स में पीएन आ सकता है, पर वो लोड पीएन कहीं नहीं आना चाहिए फिर, वो अकेला यूनिक पीएन बस उसी का नाम होना चाहिए, वो ऐसा नाम होना चाहिए, उसका नाम होना चाहिए चिरौंदीमल। उस क्लास में चिरौंदीमल नाम का कोई दूसरा बच्चा ही नहीं होना चाहिए भाई, उस काल, उस क्लास में चिरौंदीमल नाम का कोई बच्चा होना ही नहीं चाहिए, ऐसा नाम रखना है माँ बाप को अपने बच्चे का। तुम माँ बाप हो क्वेश्चन बच्चा है, तुम माँ बाप हो क्वेश्चन बच्चा है, तुमको ऐसा नाम रखना है कि वो नाम उस क्लास में जहां भी एडमिशन कराओगे उसका कहीं होना, तो पीएन रखना है। और कहीं और पे अगर सेम नाम का पी पी दो लोड थे सपोज ना, तुमको यहां पे Deflection निकालनी है, यहां पे पी लोड लग रहा था, तो इसको तुम पीएन रख लो, बाद में पी मान लेंगे, बाद में पी कर लेंगे, बाद में पी कर लेंगे। भाई अर्नब बोस ये वही तो बता रहा हूँ, वो भी शॉर्टकट में हर चीज एलिजिबल, शुरुआत से देखोगे तो मजा ही आ जाएगा क्या हुआ अभी तक। ये वही बता रहा हूँ, एक मेथड जो हर, हर जगह एलिजिबल होगा और शॉर्ट, उसका भी शॉर्टकट। लास्ट में इसको पी रख लेंगे भाई, ये पीएन कहीं और नहीं आना चाहिए। अच्छा, अब सवाल होगा बच्चे का, सर अगर मेरे को यहां पे चाहिए Deflection तो यहां पे तो कोई लोड नहीं आ रहा, यहां पे तो, तो यहां पे पीएन रख लो ना, लास्ट में पीएन की वैल्यू जीरो कर लेना। जहां पे भी Deflection निकालना है वहां पे पीएन रख लो। या तुमको ये पी दे रखा था और पूछा है Slope बताओ ए पे, Slope के लिए क्या चाहिए होता है एमएन, तो वहां पे मूवमेंट लगा लो एमएन, लास्ट में एमएन को जीरो कर लेना क्योंकि एक्चुअल में कोई मूवमेंट नहीं लग रहा था। अच्छा, अब एक और डाउट आ सकता है बच्चों को, अभी तक ये समझ गए, दो चार सवाल करोगे एकदम मक्खन हो जाएगा सब कुछ। अब बच्चों को सवाल होगा कि ठीक है सर, जहां पे भी Deflection चाहिए वहां पे कोई लोड आ रहा है तो उसको पीएन मान लो, या जहां पे Slope चाहिए वहां पे मूवमेंट आ रहा है तो एमएन मान लो, बाद में पीएन को पी मान लेंगे, एमएन को एम मान लेंगे, या अगर वहां पे लोड ही नहीं आ रहा तो पीएन मान लो, लास्ट में जीरो कर लेना, या मूवमेंट आ ही नहीं रहा Slope निकालना तो एमएन मान लो, एमएन को जीरो कर देना। अब एक और चीज हो सकती है, बच्चा अटक सकता है कि सर अगर ये भी पी था, ये भी पी था, लेकिन मेरे को Deflection बी पे चाहिए थी, बी पे, तो भाई बी को ही पीएन मानना, इसको पीएन नहीं मानोगे, वो पीएन यूनिक होना चाहिए पूरी क्लास में, उसके अलावा पीएन नाम कहीं नहीं होना चाहिए, ऐसा नाम देना है कहीं और पे नहीं होना चाहिए। वो कहीं और पे दो पी थे तो एक को जहां पे Deflection चाहिए वहां पे पीएन मान लो, वहां पे पीएन मान लो, लास्ट में पीएन को पी रख लेंगे। अच्छा, और हाँ रिएक्शन के टर्म्स में पीएन आ सकता है, अगर पी प्लस पीएन नीचे लग रहा है तो रिएक्शन पी प्लस पीएन ऊपर लगेगा, एक्चुअल में पीएन पी है, लास्ट में हम कर लेंगे, ठीक है। अगर दो पी आ रहे थे, दो पी आ रहे थे तो जहां पे Deflection चाहिए वहां पे पीएन मान लो। अभी देखो कुछ समझ, अगर अभी थर्टी परसेंट भी समझ आ गया तो बहुत से ज्यादा है, अगर अभी थर्टी परसेंट भी समझ आ गया है जो शॉर्टकट बता रहा हूं, जो हर जगह यूजफुल रहेगा, हर एक क्वेश्चन पे यूजफुल रहेगा, जो किताबों में नहीं लिखा होता है, किताबों में लॉन्ग कट चलता है, यू निकालो फिर del U by del P करो। अभी थर्टी फोर्टी परसेंट भी समझ आए तो बहुत है, क्योंकि आगे जब न्यूमेरिकल कराऊंगा वो समझ गए तो तब कहानी बन जाएगी। ठीक है, न्यूमेरिकल से पूरा समझ आएगा। अब सपोज ये लोड है भाई, तुम ही बताओगे अब भाई मेरे को डिफ्लेक्शन बी पे चाहिए, डिफ्लेक्शन बी पे चाहिए भाई, सुनते रहना भाई, डिफ्लेक्शन बी पे चाहिए। सवाल तुमको असाइनमेंट में दूंगा बाद में, इसी में असाइनमेंट पीडीएफ मिल जाएगी सिविल बाय अभिनव सर पे भी और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी। भाई सबसे पहले ये पी लोड था, इसको क्या मानूंगा, जल्दी बोलो कमेंट बॉक्स पर। अगर मेरे को बी पर डिफ्लेक्शन चाहिए तो यहाँ पे पी लोड आ रहा है, इसको क्या मानूंगा, इसको क्या मानूंगा, पी एन। लास्ट में पी एन की वैल्यू कितनी कर दूंगा, पी ही, इसको पी एन मानूंगा। अच्छा अब मेरे को फॉर्मूला क्या था, वो वो फॉर्मूला ये वाला था ना, ये वाला, ये वाला, ये फॉर्मूले में यू नहीं निकालना पड़ता है, डायरेक्ट एक ही उसमें आंसर आता है। ये फॉर्मूला क्या था भाई, मेरे को भी मेरे को फॉर्मूला याद नहीं रहते। ये फॉर्मूला था deflection is equal to integration of bending moment at any section. जो भी यहां लिखा था, जो भी यहां लिखा था उसका differentiation with respect to PN upon EI for the whole beam. U निकाला ही नहीं भाई, डायरेक्ट डेल्टा का फॉर्मूला दे रहा हूं, यू निकाला नहीं, बच्चे वाले यू निकालते हैं फिर del U by del P करते हैं, ये शॉर्टकट है। और जित अभी तो देखो इस वाले में तुम लॉन्ग कट से भी करोगे, जो किताबों में लिखा रहता है, लोग पढ़ाते हैं नोट्स में, शॉर्टकट से भी करोगे तो ज्यादा आंसर नहीं, डिफरेंस नहीं पड़ेगा। जैसे ही कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन आना शुरू शुरू होंगे ना, वैसे ही वहां पे नॉर्मल मेथड और यहाँ पे कम से कम सत्तर परसेंट टाइम का अंतर आ जाएगा। <coughs> किसी भी सेक्शन पर बच्चे कह रहे हैं सर राइट से लेफ्ट नहीं जा सकते हैं, अबे वो तो S F D B M D में था ना। यहां पर एम एक्स कितना है, एम एक्स मतलब bending moment at section X, यहां कितना है minus P N into X, minus P N into X, तो ये हो जाएगा माइनस एम एक्स कितना है, bending moment at X section minus P N X. अब जो भी यहां लिखा होता है, जो भी यहां लिखा होता है उसका differentiation with respect to P N, तो इसका differentiation with respect to P N क्या आएगा, minus X upon E I into zero L. अब सुनो एक कहानी, अब सुनो एक कहानी, और कहानी नहीं रियल बात है। बचपन में मेरे घर आते थे रिश्तेदार, या रिश्तेदार तो चलो बहुत अच्छे हैं मेरे, जेन्युइनली जेन्युइनली भगवान की दुआ है। सपोज बचपन में आए कोई आस पड़ोस वाले, अब आस पड़ोस वाले आए, उनके लिए छोटे छोटे थे भाई, हम दो भाई हैं हम, उनके लिए रखा बिस्कुट नमकीन, भाई कॉन्सेप्ट से जोड़ूंगा, ऐसा नहीं कि सर कहानी सुना रहे रात को बारह बजे। अब उनको बिस्कुट नमकीन रखा, तो अब वो अब मम्मी कह रही खाना नहीं है उनके, पहले उनको खाने देना है, अतिथि देवो भव। अब वो जबरदस्ती चिढ़ा के खा लो खा लो, और हम भी नहीं अभी तो हमने तो बहुत बिस्कुट अभी बस खाया है, जस्ट अभी खाया है, जस्ट ऐसे। और जैसे ही वो गए, जैसे ही मम्मी उनको दरवाजे तक छोड़ने गई, लिफ्ट तक छोड़ने गई, सफा चट अपने नॉर्मल ओरिजिनल अवतार में आ गए, सारे बिस्कुट नमकीन खत्म। उसी तरीके से जैसे ही ये स्टेप हो गया, कॉन्सेप्ट से जोड़ूंगा, जैसे ही ये स्टेप हो गया, जैसे ही स्टेप हो गया, अपने ओरिजिनल अवतार में आ जाओ। और ओरिजिनल अवतार में पीएन की वैल्यू कितनी थी, पी। ओरिजिनल अवतार में पीएन की वैल्यू कितनी थी, पी। तो ये हो जाएगा P X square E I. यहां से P by E I constant है, एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन करोगे x cube by three, x square का इंटीग्रेशन करोगे x cube by three, integration zero to L, तो L cube by three E I answer हो जाएगा। फटाक से आंसर आ गया। समझे क्या सबके सब? यस और नो कमेंट बॉक्स में लिख देना, यस और नो कमेंट बॉक्स में लिख देना, यस और नो कमेंट बॉक्स में लिख देना फटाफट से, यस और नो कमेंट बॉक्स में लिख देना भाई, यस और नो कमेंट बॉक्स में लिख देना। मजा आया कि नहीं आया, मजा आया कि नहीं आया? और अगर मजा आ गया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, शेयर कर लेना। अब सेम क्वेश्चन में थीटा भी चाहिए, कॉम्प्लेक्स, और घुमाऊंगा क्वेश्चन, और क्वेश्चन घुमाऊंगा। अब सेम उस पे आपको ये चाहिए, क्या चाहिए, थीटा बी। ठीक है सर, इसी में एल बाई टू रखेंगे तो सेंटर का डिफ्लेक्शन नहीं, ऐसे इतना आसान नहीं है भाई, वो भी करेंगे अभी। ओके, अब थीटा बी के लिए, थीटा के लिए क्या चाहिए, मूवमेंट, कोई मूवमेंट आ रहा है क्या? ये पी लोड तो आ रहा है, कोई मूवमेंट आ रहा है क्या? नहीं आ रहा, तो एक नकली मूवमेंट मान लेंगे एम एन, लास्ट में इसकी जीरो कर लेंगे। और थीटा क्या होता है, डायरेक्ट फॉर्मूला दिया था मैंने आपको, थीटा होता है आपके पास इंटीग्रेशन एम एक्स, जो भी यहां लिखा है उसका differentiation with respect to M N, उसका differentiation with respect to M N into E I, of course इधर डी एक्स भी रहेगा, ऑफकोर्स इधर डी एक्स भी रहेगा। ठीक है, यही था। अब यहां पे सेक्शन ले लो एक्स एक्स, यहां से एक्स दूरी पे, तो bending moment at X X कितना था, राइट साइड से देखो, एक तो था माइनस पी एक्स और एक था minus M N. Right side से देखो माइनस पी एक्स और माइनस एम एन, तो ये वैल्यू कितनी है, एम एक्स कितना है, माइनस पी एन एक्स और minus M N, minus P N X और माइनस एम एन, जो भी यहां रखा है, जो भी यहां रखा है, जो भी यहां रखा है उसका differentiation with respect to M N, तो इसका differentiation with respect to M N करोगे तो ये तो कुछ है ही नहीं, इसका डिफरेंशिएशन माइनस वन आएगा, upon E I. भाई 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 रिश्तेदार गए, ओ सॉरी रिश्तेदार नहीं, पड़ोसी गए, पड़ोसी गए, पड़ोसी गए। आप अपनी नॉर्मल उस पर आ जाओ। नॉर्मल उसमें पी एन की वैल्यू कितनी थी? अच्छा पी एन नहीं भाई, ये तो पी थोड़ी नहीं, एम पी तो पी एन तो लिखने की जरूरत ही नहीं है, तो डिफ <clears throat> पी एक्स था। अब भाई गए पड़ोसी, एम एन की वैल्यू कितनी थी? जीरो, डाल दो। अब नॉर्मल उस पर आ जाओ, ये नहीं पूरा लंबा लेके चलो लास्ट में जीरो करो। यहां से वैल्यू कितनी आई इसकी? P X upon E I, P upon E I common लोगे, एक्स का इंटीग्रेशन होगा x square by two, limit put करोगे जीरो टू एल, तो P L square by two ही आ जाएगा। कमेंट बॉक्स में यस और नो, हरा पीला लाल गुलाबी नीला दिल बना देना अगर समझ आ गया तो। कमेंट बॉक्स में दिल बना देना समझ आ गया तो, फटाफट से फटाफट से। ये वाला क्या है, ये तो हुई इससे आसान, तो इससे तो हमने कर लिया। जल्दी बोलो, समझ आया क्या भाई, मजा आया क्या, मजा आया क्या? अब आपको Deflection बतानी है free end of the beam पर, बी पॉइंट पर, बी पॉइंट पे बतानी है भाई। Deflection बतानी है, कोई लोड आ रहा है क्या? Deflection बतानी है, कोई लोड आ रहा है क्या? Deflection बतानी है, कोई लोड आ रहा है क्या? नहीं आ रहा, तो उसको लोड को क्या मान लोगे? पीएन। और लास्ट में पीएन की वैल्यू क्या कर दोगे? जीरो। ये तो जादू है, बिल्कुल बिल्कुल समझ गए। लास्ट में पीएन की वैल्यू क्या कर दोगे? जीरो। भाई जिन्होंने भी आज तक लॉन्ग मेथड से किया है उनको जादू लगेगा। अब मैं तो अपने बच्चों को डायरेक्ट कोर्स में शॉर्टकट से ही समझा देता हूँ, एक आधा क्वेश्चन लॉन्ग कट से किया फिर बता देता हूँ शॉर्टकट से। अच्छा, आप कहीं पर भी सेक्शन लो, तुम यहां पर लो एक्स एक्स, चाहे यहां पर लो एक्स एक्स, यहां से एक्स दूरी पर लो यहां पर, चाहे तुम यहां से लो यहां पर। यहां पे बेंडिंग मोमेंट जिसको बोलते हैं हम एम, यहां पे बेंडिंग मोमेंट एट एक्सेस को एम एक्स कितना है, राइट साइड से देखो माइनस पी एन एक्स, और साइन के निशान लगाओगे तो माइनस एम। अब यहां पे हमारा फॉर्मूला क्या था देखना भाई, Deflection का जो फॉर्मूला था इंटीग्रेशन एम एक्स करना है, फिर जो भी यहां लिखा है उसका डिफरेंशिएशन डेल्टा चाहिए, तो differentiation with P N upon E I, यही था। पर यहां पर भाई ई आई यहां का अलग है, यहां का अलग है, यहां का ई आई अलग है, यहां का ई आई अलग है, तो दो भागों में करना पड़ेगा। ये एक करना पड़ेगा भाई, ये ए से लेके सी तक, <coughs> फिर एक करना पड़ेगा सी से लेके ए तक, दो करने पड़ेंगे, दो करने पड़ेंगे, ठीक है। एक करना पड़ेगा भाई आपको ए से सी तक का कहानी, और एक करनी पड़ेगी आपको फिर सॉरी ए से <coughs> बी से सी तक, राइट से लेफ्ट आ रहा हूं मैं, बी से सी तक और फिर सी से ए तक, दो कहानी करनी पड़ेंगी। अब वो कहानी करते हैं, पहले करते हैं बी से लेके सी तक के लिए। तो बी से लेके सी तक मतलब एक्स आपका कहां से कहां तक गया, zero to L by two.
Zero to L by two गया। बेंडिंग मोमेंट कितना है वहां पर, minus P N X minus M, minus P N X और minus M, minus P N X और माइनस एम। जो भी यहां लिखते हैं, जो भी यहां लिखते हैं उसका differentiation with respect to, with respect to P N, जो भी यहां लिखते हैं उसका differentiation with respect to P N क्या आएगा, minus x upon E I, upon E I. जो भी यहां लिखते हैं उसका differentiation with respect to P N. अच्छा, फिर यहां पे आओ, यहां पे एक्स आपका यहां से यहां तक जाएगा, तो एल बाई टू से लेके एल तक बेंडिंग मोमेंट क्या है, minus P N X minus M N, जो भी यहां लिखा उसका differentiation with respect to P N minus x upon two E I. ये हो गया आंसर भाई, ये हो गया आंसर भाई। यहां आप ये दूसरे स्टेप में पी एन को जीरो कर लो भाई, गया हो गए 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 पड़ोसी गए, जीरो कर लो। तो यहां से आपके पास डेल्टा की वैल्यू देखते रहना, पहले वाला वो जीरो किया तो बनेगा एम बाई ई आई, तो आएगा इधर है ना, एम बाई ई आई तो कांस्टेंट आ गया, एक्स का बनेगा एक्स स्क्वायर बाई टू, उस टू को भी यहां ले लो, और एक्स स्क्वायर को करोगे तो L square by four, L square by four, तो M L square by eight E I आया। कैलकुलेशन देखते रहना भाई, कैलकुलेशन में बड़ा कच्चा हूं मैं। फिर यहां से भी करोगे तो यहां से आएगा, अम, ये आपके पास P N x minus M है, P N x minus M है, पी एन जीरो हो गया तो M x by two E I, तो एम बाई टू आई को कांस्टेंट ले लो, एम बाई टू आई को कांस्टेंट ले लो, एम बाई टू आई को एक्स, एक्स का इंटीग्रेशन जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, तो एक टू और कर लो नीचे, एक्स स्क्वायर को करोगे L square minus L square by four, तो थ्री एल स्क्वायर बाई फोर। भाई कुछ समझ नहीं आया कोई बात नहीं, अपनी अपनी कैलकुलेशन है यार सबकी, कैलकुलेशन सीखने थोड़ी नहीं आए हो। यहां तक के स्टेप में कोई दिक्कत है तो डाउट पूछ लो अभी कमेंट बॉक्स में, यहां तक इसके बाद तो कैलकुलेशन चल रहा है मजाक, यहां तक के स्टेप में कोई डाउट है तो पूछना भाई, फिर से मैं रिपीट भी कर दूंगा। तो ये M L square by eight E I हुआ, और ये हुआ चार दूनी आठ दूनी सोलह, three M L square by sixteen E I. यहां से सोलह एलसीएम जाएगा, उधर दो जाएगा, उधर पांच जाएगा, तो five M L square by sixteen E I. Calculation check कर लेना, हो सकता है भाई गलत भी हूं मैं। किसी को डाउट यहां तक मजा आया तो कमेंट बॉक्स में एक बार बता देना। वापस से बोलता हूं भाई, यहाँ पे यहाँ का अलग मामला था, यहाँ का टू ई आई था, वहां का आई था, तो अलग अलग भाग में करना पड़ेगा। एक बार बी से लेके सी तक, एक बार सी से लेके ए तक। बी से सी तक बेंडिंग मोमेंट क्या है, minus P N X minus M, bending moment जो भी लिखा उसका differentiation with respect to P N, तो minus x upon E I, P N zero है इसको जीरो कर लो। फिर यहां फिर से लिखा, यहां पर क्या है P N x minus M, इसको डिफरेंशिएट किया minus x two I, P N zero zero कर लो, आंसर निकाल लो। समझ गए?
अर्नब समझ गए? रिपीट कर लिया आपके लिए। अर्नब समझ गए? चलो, ये ए है, ये बी है, ये एल है, ये ई है, ये आई है। शाबाश शाबाश। अब मेरे को डिफ्लेक्शन यहाँ पे चाहिए, तो जहां पे भी डिफ्लेक्शन चाहिए होती है वहां पे क्या लोड लगाऊंगा मैं, वहां पे क्या लोड लगाऊंगा, पी एन, और पी एन की वैल्यू क्या डालूंगा, जीरो, और पी एन की वैल्यू क्या डालूंगा, जीरो। वहां पर पी एन लोड लगाऊंगा और पी एन की वैल्यू क्या डालूंगा, जीरो, लास्ट में पड़ोसी जाने के बाद। यहां पर मैं कोई अगर एक्स एक्स सेक्शन लूं, यहां पर मैं कोई एक्स एक्स सेक्शन लूं, ये एक्स है तो एम एक्स कितना होगा, राइट साइड से देखो, माइनस पी एन एक्स, इसको, इसको डब्ल्यू मान लो ना, W newton per metre, minus W X square by two, यही होगा। तो मेरे पास डिफ्लेक्शन क्या होता है, किसी भी सेक्शन पर बेंडिंग मोमेंट लिखो, जो भी लिखा है उसको डिफ्रेंशिएट करो with respect to P N upon E I. तो भाई एम एक्स कितना है यहां पर, minus P N X minus W X square by two, जो भी लिखा, जो भी लिखा उसको डिफ्रेंशिएट करो with respect to P N, तो minus x upon E I. अब भाई सब कुछ गए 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 पड़ोसी, पी एन की असली वैल्यू डाल दो अब, पी एन की असली वैल्यू जीरो, तो ये हुआ आपके पास W X cube by two E I का integration zero to L into D X. यहां से W by two E I को साइड में ले लो और पीट दो क्या, एक्स फोर बाई फोर, तो एल फोर बाई फोर, तो W L four by eight E I. मजा आ गया भाई, भाई मजा आ गया, भाई मजा आ गया, जल्दी बोलो मजा आ गया। लाइक और शेयर करते रहना वीडियो को, चैनल सब्सक्राइब कर लेना अगर अभी तक नहीं किया है तो। फटाफट बोलो, फटाफट बोलो। बात जमी, बात जमी, बात जमी। ओके ओके ओके। अब ये सब तो असाइनमेंट में आपको दे रहा हूं मैं, ये सब तो मैं आपको असाइनमेंट में दे रहा हूं क्वेश्चन। एक बस आपको एक टाइप का और क्वेश्चन बच गया, बाकी सब असाइनमेंट में दे रहा हूं, बाकी सब असाइनमेंट में दे रहा हूं। इसको हटाओ, एक टाइप का क्वेश्चन और बच गया, इसको कैसे पकड़ते हैं, ऐसे पकड़ते हैं और डिलीट करते हैं। एक टाइप का और क्वेश्चन बच गया, बिल्कुल बड़ी जल्दी से क्यों भाई, आराम से भी तो कर सकता हूँ। नहीं नयन, मैं गॉड वॉड नहीं हूँ, प्लीज अपने शब्द वापस लीजिए। मेरे पास ऐसा है, ऐसा है, ऐसा बीचों बीच लोड आ रहा है एक P, ये L बाई टू है, L बाई टू है, ई आई इसका कांस्टेंट है, ये A है, ये B है, ये C है, तो ये कितना रहेगा P बाई टू और ये कितना रहेगा P बाई टू। ओके, बस एक टाइप का और बच गया। मतलब इसमें ना जितनी भी टाइप्स होते हैं मैंने ले लिए। अब इस टाइप में क्या होगा, थोड़े कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन बनते जाएंगे, लेकिन कॉन्सेप्ट नहीं बनेगा इसके अलावा कोई। लास्ट कॉन्सेप्ट था जो अब छूट गया था मुझसे, मतलब इसमें यूडीएल लगा के थोड़ा और मुश्किल कर देगा, मतलब लोडिंग लगा के मुश्किल कर देगा, पर कॉन्सेप्ट सारे डिस्कस हो चुके हैं, बस एक कॉन्सेप्ट बचा था वो मैं वहां डिस्कस कर रहा हूं, बाकी सारे कॉन्सेप्ट हो चुके हैं। अच्छा, अब भाई तुमको Deflection चाहिए at C, find deflection and at B, B पे Deflection चाहिए। जहां पे भी Deflection चाहिए वहां पे लोड क्या मानोगे, पी एन, और लास्ट में पी एन की वैल्यू क्या मान लोगे, पी। लास्ट में पी एन की वैल्यू क्या मान लोगे, पी। तो देख अभी समझ लेना, तब, तब समझ आ जाएगा कहां कहां पे चलेगा। भाई मैंने कहा था अगर ये रिएक्शन तो पी एन के टर्म्स में आ सकता है, तो ये पी एन लोड लग रहा है तो ये P N by two, reaction मैंने कहा था पी एन के टर्म्स में आ सकता है, बाकी लोडिंग कोई पी एन के नहीं आना चाहिए। भाई अब यहां पर करो एक्स एक्स सेक्शन लो और सिर्फ इसी रीजन को देखना भाई, भाई उस रीजन पे मत जाना, अभी आगे वाले एल बाई टू पे मत जाना, इसी रीजन पे देखो भाई। इस रीजन पे एम एक्स क्या है, लेफ्ट से देखो P N by two into X. <coughs> देखो Deflection क्या था, एम एक्स इंटू डेल, जो भी यहां लिखा है उसका differentiation with respect to P N upon E I. अब सुनो एम एक्स कितना है, P N by two X, इसका differentiation with respect to P N X by two into D X by E I, और ये कहां तक वैलिड है, zero to L by two. अब मैं कह रहा हूं भाई, भाई समझो जो टोटल डेल्टा होगा ना, <coughs> जो डेल्टा टोटल डेल्टा होगा वो टू टाइम्स ऑफ दिस होगा, आगे लेकर करो ही मत, मतलब ऐसा नहीं कि zero to L by two जाओ फिर L by two to L जाओ भाई, क्योंकि जो इधर से केस है अगर मैं इधर से भी लूंगा तो सेम यही इक्वेशन लिखूंगा। सेम अगर मैं इधर से जा रहा हूं, मेरे को पूरी बीम कवर करनी है ना, जरूरी नहीं कि मैं पूरा बीम ऐसे ही कवर करूं, मैं यहां से यहां गया और यहां से यहां गया तब भी पूरी बीम कवर है, यहां से यहां गया, यहां से यहां गया, तो यहां से यहां के लिए जो इक्वेशन लिखी, जब मैं यहां से यहां के लिए लिखूंगा तो राइट साइड से ये भी P N by two X होगा, तो सेम होगा, तो टू से मल्टीप्लाई कर दो। भाई इस वाले पे नहीं कर सकते थे, पहले वाले पे टू से मल्टीप्लाई नहीं कर सकते थे, वो सिमेट्रिकल नहीं है।
यहां वाले पे, यहां से पूरा जाना पड़ेगा, zero to L by two, L by two L, यहां पे कर सकते हैं। ये एक आखिरी कॉन्सेप्ट बच गया था। तो अब भाई स्टेप हो गया, अब पी एन को पी मान लो, आप किस बात का शर्मा रहे हो, two into zero to L by two, अब पी एन को पी मान लो, आप किस बात की, <coughs> P x square four E I, four E I into D X, यहां से पी कॉमन ले लो, फोर ई आई कॉमन ले लो, और ये टू था, टू से एक काम करो इसको मल्टीप्लाई करो तो टू बचेगा, एक्स क्यूब बाई थ्री करोगे तो एल क्यूब बाई एट बचेगा। चेक करना ये इसका स्टैंडर्ड फॉर्मूला कितना होता है, एक्स क्यूब बाई थ्री भी तो आएगा, एक थ्री और आएगा ना, एक थ्री और आएगा ना, okay, x cube by three तो L cube by eight by three आ जाएगा, ठीक है। तो P L cube upon forty eight E I, समझे क्या, समझे क्या? इसी तरीके से कर सकते हैं नयन सबका। बाकी ये सब मैं असाइनमेंट दे रहा हूँ, टेलीग्राम पे सिल्वा अभिनव सर पे लिख दूंगा, और साथ ही साथ में इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी कल तक इसको लगा दूंगा, टेलीग्राम पे मैं अभी लगा दूंगा, ठीक है। कल पढ़ेंगे ऑल अबाउट स्ट्रेन रोजेट, फिर आ जाएंगे आपके पास सोनू सर सिविल और मैकेनिकल दोनों ही ब्रांचेस के लिए, ठीक है। तो ये होगा कल टेन फोर्टी फाइव पी एम पर दोस्तों। असाइनमेंट जो अभी जो क्वेश्चन छोड़ गए थे वो सब असाइनमेंट है, वो मैं आपको दे दूंगा। इसमें पहले ही बता चुका हूं आपको, हर लास्ट दिन एक टॉप टेन क्वेश्चन होगा जहां आपको रिपोर्ट कार्ड मिलेगा, और साथ में जब ये सेशन खत्म हो जाएगा, नए सब्जेक्ट चल रहा होगा तो पुराने वाले सब्जेक्ट का क्विज होगा टेलीग्राम में, टॉप फाइव स्टूडेंट्स को गूगल मीट करने का मौका मिलेगा। टेलीग्राम लिंक सिविल बाय अभिनव सर पे मैं असाइनमेंट अभी आपको सबको दे दे रहा हूं दोस्तों। लेवल अप सीरीज का पूरा शेड्यूल मैं आपको शुरुआत में भी बता चुका था, एक बार मैं आपको टेलीग्राम का लिंक भी दे देता हूं <coughs> जहां पे आपको ये पीडीएफ अभी मिल जाएगा। यार, यार कोई मेरे टेलीग्राम का डालेगा, मेरे सिविल बाय अभिनव सर का कोई डाल दो भाई, सिविल बाय अभिनव सर का एक बार कोई कमेंट बॉक्स पे लिंक डाल दो, अदरवाइज आप सर्च भी कर सकते हैं यार, अदरवाइज आप सर्च भी कर सकते हैं, और सर्च करके भी आप वहाँ पर <clears throat> मेरे वो डाल सकते हैं दोस्तों। दूसरा आपके पास कल होने वाला है स्ट्रेन रोजेट, स्ट्रेन रोजेट का, स्ट्रेन रोजेट का ये लिंक है, इसको अभी फटाफट से कर लेना दोस्तों। स्ट्रेन रोजेट का आपके पास मैंने कल टेन फोर्टी फाइव पी एम का सेशन का लिंक दे दिया है, मैंने कल के टेन फोर्टी फाइव पी एम के सेशन का लिंक दे दिया है। आप दोस्तों उसको टेलीग्राम लिंक भी दे दे रहा हूँ, आप दोस्तों उसको करके रिमाइंड मी ऑप्शन डाल सकते हैं ताकि आपका मिस ना हो। दोस्तों फटाफट से बता दीजिए सेशन कैसा लगा, फटाफट से एक बार बता दीजिए सेशन कैसा लगा दोस्तों। एवरीबडी मजा आया क्या? टेलीग्राम लिंक भी दे दिया है, ठीक है। तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो। फिर मिलेंगे कल 10:45 पीएम पर स्ट्रेन रोजेट के साथ। तब तक के लिए मैं आप अभिनव नेगी आप सबसे लेता हूं विदा। Thank you, take care, good night all, thank you all.